चलिए पॉलिटी में हम एक कदम और आगे बढ़ते हैं। संविधान की इस विकास यात्रा में हम मौलिक अधिकारों के बारे में पढ़ रहे हैं, Fundamental Rights. हमने आपको बहुत ही डेप्थ में पहले तो इसका फाउंडेशनल कंसेप्ट समझाया और ये डिटेल में एक्सप्लेन किया कि ये पार्ट थ्री में फॉल क्यों करता है। उसी में उसके कई कंसेप्ट्स भी छुपे हुए थे, वो हमने बताए, जिससे कि आपको पूरा पूरा फंडामेंटल राइट समझने में आसानी हो। जैसे अगर प्रियम्बल समझा हो तो कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ने और समझने का नज़रिया ही अलग हो जाता है। ठीक उसी तरह से वो लेक्चर हमने दिया था Fundamental Rights के पहले, क्योंकि उसके बाद Fundamental Rights को समझने का नज़रिया ही बदल जाएगा, विकसित हो जाएगा। उसके बाद हमने सेलिएंट फीचर्स आपको पढ़ा है Fundamental Rights के, और उसमें ऑलमोस्ट Fundamental Rights का सारा कोर कंसेप्ट छुपा हुआ था। फिर हमने आपको फॉरेनर्स को कौन-कौन से एक्सक्लूसिव राइट्स अवेलेबल हैं वो रीजनिंग के बेस पे समझाए, लॉजिक्स दिए हमने आपको कि क्यों अवेलेबल हैं, ताकि आपको कभी रट्टा नहीं लगाना पड़ेगा। और फिर हमने आर्टिकल्स आपको आर्टिकल 12, 13 और 14 कराया। आज हम आगे बढ़ रहे हैं। 14 में एक्सेप्शंस भी थी। आर्टिकल 14 बात करता है राइट टू इक्वालिटी की, और राइट टू इक्वालिटी में दो कंसेप्ट उसमें बताए गए थे, इक्वालिटी बिफोर लॉ जो कि हमने ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है, और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ जो हमने अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। उसी आर्टिकल 14 में हमने समझा कि हमारा कंट्री जो है वो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ के कंसेप्ट पे ज़्यादा फोकस करता है। आज की डेट में जो राइट टू इक्वालिटी आर्टिकल 14 के अंडर फॉलो हो रहा है इंडिया में, उसमें इक्वलिटी बिफोर लॉ से ज़्यादा proportion equal protection of law का है। बायोलॉजिक हमने आपको समझाया को कानून की नज़र में सब बराबर हैं, ये बताता है इक्वलिटी बिफोर लॉ जो ब्रिटिश कंसेप्ट है। कानून का सभी को बराबर संरक्षण प्राप्त है, ये बताता है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ जो अमेरिकन कंसेप्ट है। दोनों में अंतर है, कानून की नज़र में सब बराबर हैं और कानून का संरक्षण बराबर प्राप्त है, दोनों में डिफरेंस है। और उसी कंसेप्ट पे हमने आगे आपको पढ़ाया था। लेकिन अब कानून की नज़र में सब बराबर हैं या कानून का संरक्षण सबको बराबर प्राप्त है, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है, इसके हिसाब से देखा जाए तो फिर किसी तरह की एक्सेप्शंस नहीं होनी चाहिए, बट हैं इक्वलिटी बिफोर लॉ के अराउंड तो कोई एक्सेप्शन बचती ही नहीं, क्योंकि कोई भी लॉ से अबव नहीं है, सभी कानून की नज़र में बराबर हैं और सभी बराबर तरीके से ही कानून के अधीन हैं। All are equally subjected to the law, no person above the law, है ना, एंड इक्वलिटी बिफोर लॉ। लेकिन फिर भी मैंने अभी बताया हम इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ को फॉलो कर रहे हैं, कानून का बराबर संरक्षण। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो कुछ एक्सेप्शंस रखी गई हैं। उन एक्सेप्शंस को समझना और उनके लॉजिक को समझना बहुत ज़रूरी है अगर आप फंडामेंटल राइट के इस इक्वलिटी के कंसेप्ट को समझना चाहते हैं, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन ऑलवेज लार्जर इंटरेस्ट की बात करेगा।
ऑरवेल लार्जर इंटरेस्ट को एक well nourished well developed society को अचीव करना चाहेगा और हर सेंस में एक बैलेंस प्रोवाइड करेगा। और बैलेंस के लिए वो एक तरफ से कुछ चीज़ें देगा तो कुछ उसमें एक्सेप्शंस होंगी, कुछ रिस्ट्रिक्शंस होंगी, कुछ प्रिविलेजेस होंगे, कुछ डिस्क्रिमिनेशंस भी होंगे जिन्हें हम पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशंस कहते हैं। वो ज़रूरी ही होता है जब आपको संतुलन बनाना होता है। संतुलन में ये होता ही है, संतुलन ऐसे ही बनता है, कभी दुकान पे जाएं कोई चीज़ खरीदें, चीनी, शक्कर, ची-, चावल, कुछ भी, उसमें एक बार ही डाल दिया जाता है, जब वो ज़्यादा बढ़ जाता है उधर से निकाल के थोड़ा-थोड़ा इधर डाला जाता है या फिर इधर बट्टे बढ़ाए जाते हैं। तो संतुलन स्थापित करने के लिए ये करना ही पड़ता है, वही कॉन्स्टिट्यूशन करता है। एक्सेप्शंस को समझें, आर्टिकल 14 की कुछ एक्सेप्शंस हैं। एक्सेप्शंस टू इक्वालिटी, समानता में हमने बात तो समानता की की थी, लेकिन समानता में भी एक्सेप्शंस हैं। तो वो पहली जो एक्सेप्शन आ रही है वो the president of India and the government of state से रिलेटेड है। इनको कुछ तरह की इम्यूनिटीज़ मिली हुई हैं, आर्टिकल 361 के तहत ये चल रही है बात। ये क्या बताता है, क्या समझाता है? सबसे पहले देखिए, the president और the governor in the president और the governor is not answerable to any court for the exercise and performance of the powers and duties of his office. कि जो प्रेसिडेंट है हमारी कंट्री के और जो गवर्नर्स होते हैं स्टेट्स के, वो किसी भी तरह से आंसरेबल नहीं है। उन्हें कभी कोर्ट नहीं ले जाया जा सकता, उनसे पूछा नहीं जा सकता। They are not answerable to any court for the exercise and performance of the powers and duties of his office. क्या रीज़न हो सकता है? जैसे मान लीजिए कि कोई पुलिस ऑफिसर है, उसके डिस्पेंस में जो भी पावर और ड्यूटीज़ हैं उनके तहत अगर वो मान लीजिए लाठी चार्ज करता है या कोई भी और घटनाक्रम हो जाता है, तो आप तो एक पॉइंट पर उन्हें कोर्ट ले जा सकते हैं।
Yes sir.
सभी के सभी एग्जीक्यूटिव्स के अगर हम देखें तो हेड ऑफ the state है प्रेसिडेंट, और स्टेट में अगर हम देखें तो प्रेसिडेंट एग्जीक्यूटिव हेड है इस तरह से, है ना।
Yes sir.
तो उस हिसाब से अगर हम चलें तो जितने भी हमारे ऑफिसर्स होंगे उन ऑफिसर्स के एक्शंस उनको उस काम के लिए कोर्ट ले जाया जा सकता है, लेकिन प्रेसिडेंट को और गवर्नर को ऐसा नहीं किया जा सकता। उसमें रीज़न ये बताया जा रहा है कि जो ऑफिस ऑफ प्रेसिडेंट है वो उसके तहत जो शक्तियाँ और जो जिम्मेदारियाँ दायित्व मिल रहे हैं उनको यदि वो एक्सरसाइज करते हैं तो फिर उनको किसी कोर्ट में आंसरेबल नहीं ठहराएगा। उसका रीज़न, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन ही ये कहता है कि जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है वो अगर कोई भी काम करेंगे तो वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड एंड एडवाइस पे ही काम करेंगे, because president is bound to work according to the aid and advice tendered by the council of minister headed by the prime minister.
तो जब वो अपने विवेक से कार्य ही नहीं कर रहे, जब वो अपने काम विवेक से काम ही नहीं कर रहे हैं, तो फिर अल्टीमेटली उनको उनके ऑफिस के तहत मिली हुई शक्तियों को एक्सरसाइज करते हुए या फिर उनके ऑफिस के अकॉर्डिंग जो ड्यूटीज़ उन पर आती हैं उन ड्यूटीज़ को फुलफ़िल करते हुए जो भी कॉन्सिक्वेंसेस डेवलप हों उसके लिए क्यों किसी कोर्ट में ले जाया जाए। ए, तो अब तो ये होगा कि मान लीजिए कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने कोई एड एंड एडवाइस इस तरह का दे दिया है प्रेसिडेंट को और प्रेसिडेंट को वो काम करना है और उसके लिए आप प्रेसिडेंट को कोर्ट में ले जा रहे हैं तो, तो टोटली इलॉजिकल कंसेप्ट है। उसके लिए रिस्पॉन्सिबल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगा।
Yes sir.
तो अब आप कभी भी देखिए, आप ध्यान से सोचिए, हमेशा जितने भी ऑर्डर्स हैं वो on the name of the government of India, on the name of president आते हैं।
Yes sir.
जैसे मान लीजिए किसी की नियुक्ति हो गई, किसी की अपॉइंटमेंट कर दी गई, उसमें कोई करप्शन दिखा, उसमें कोई गलती दिखी, तो ऑपोजिशन वाले अगर आप देखें तो देखेंगे जो सरकार है, यानी कि जो मिनिस्टर्स और प्राइम मिनिस्टर हैं, वो उनको क्वेश्चन करते हैं संसद में, है ना, वो राष्ट्रपति को क्वेश्चन नहीं करते। या फिर आप देखिए कभी कोर्ट में भी गवर्नमेंट जो है वाया अटॉर्नी जनरल खुद को रिप्रेजेंट कर रही होती है, लेकिन वहाँ पर ऐसा नहीं होता है कि वहाँ पे प्रेसिडेंट को क्वेश्चन किया जा रहा है। समझ रहे हैं बात? उसका रीज़न ये है कि प्रेसिडेंट ने तो उनके हाथ में जो वारंट था उस वारंट को ओपन किया और जो नेम आया उस नेम को उन्होंने अपॉइंट कर दिया, उनकी अपनी तो इच्छा उसमें कोई थी नहीं।
Yes sir. No sir.
इसी तरह से प्रेसिडेंट के पास जो भी बिल्स जा रहे हैं दोनों हाउसेस से हो करके, उसके तहत प्रेसिडेंट उनमें सिग्नेचर कर रहे हैं और जो जो कॉन्स्टिट्यूशन में वीटोज दी गई हैं उन वीटोज का इस्तेमाल कर रहे हैं। सिंपल सा प्रोसेस है। तो इसी के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो फिर कोई लाइबिलिटी प्रेसिडेंट की बनती नहीं है। तो कॉन्स्टिट्यूशन जब खुद ये प्रोविज़न रख रहा है तो फिर हमें ये मान के चलना होगा कि हमें यहाँ पर प्रेसिडेंट को समान नहीं काउंट करना, चाहे on the name of president सब हो रहा है, बट एक्चुअल में उसके पीछे की जो विल थी, वो पावर जो थी वो प्रेसिडेंट नहीं थी, प्रेसिडेंट की विल नहीं थी। आई बात समझ में?
Yes sir.
इसलिए ये एक्सेप्शन दिया गया है। लॉजिक क्लियर हुआ? नेक्स्ट है नो क्रिमिनल प्रोसीडिंग। देखिए जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है और जो गवर्नर्स ऑफ the states हैं, इनके अगेंस्ट किसी भी तरह की कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं हो सकती किसी भी कोर्ट में इंडिया के अंदर कहीं पर भी, जब तक उनका टर्म ऑफ ऑफिस एग्जिस्ट कर रहा है। यानी कि जब तक वो अपने ऑफिस में हैं, ऑफिस में होने का मतलब ये नहीं कि शाम के आठ बजे तक हैं और रात को नौ बजे घर जाते ही पकड़ लिया। इसलिए मैंने वो लाइन नहीं बोली थी क्योंकि फिर आप सोच लेंगे कि मम्मा रात को दस बजे तो घर आ ही जाता होंगे प्रेसिडेंट, तब पकड़ लेंगे पुलिस वाले। जब तक वो अपने ऑफिस में है का मतलब ये है कि जब तक उनका टर्म ऑफ ऑफिस है, तो दो साल का टर्म पड़ा है, तीन साल का, तब तक उनके अगेंस्ट कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं होगा किसी कोर्ट में। अब आप कहेंगे कि सर वो तो मर्डर कर देगा। हाँ कर देगा तो कुछ नहीं होगा, कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं होगी। पॉइंट ब्लैंक गोली, पॉइंट ब्लैंक पे गोली मारी प्रेसिडेंट ने और गवर्नर ऑफ द स्टेट ने, कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं होगी। लेकिन आगे लाइन पूरी सुनिए, जब तक उनका टर्म ऑफ ऑफिस है तब तक कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं होगी। अब देख भी रहे हैं उन्होंने गोली चला दी, मार भी दिया, कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं हो रही, दिख रहा है ना। ये करना पड़ा। हमारे देश में आए दिन हर रोज़ एफआईआर होते हैं और उसमें रंजिशन एफआईआर बहुत होते हैं। रंजिश के तहत, साजिशों के तहत क्रिमिनल चार्जेस आप पर लगा दिए जाते हैं। पाँच हज़ार दस हज़ार रुपये खिला करके चार्ज लगवा दिया। किसी के कोई अच्छे बच्चे पढ़ लिख करके अच्छे एग्ज़ाम क्वालिफाई कर रहे हैं, उसको पुलिस क्लियरेंस ना मिले, उस पर फर्जी कोई केस खड़ा कर दिया कि भाई रेप अटेम्प्ट किया इसने या कुछ भी किया, लगा दो इसको, डुबा दो, इसकी नैया डुबा दो, इसको ख़त्म कर दो, चरस रख दी, केस चला दिया, कुछ भी कर दिया। ये होता रहता है। सेक्सुअल हरासमेंट के केसेस, असॉल्ट, इस तरह की चीज़ें होती हैं। मैंने नहीं कहा कि सारे इंजेनुइन हैं, बट ये होता है। अब इस तरह से एक प्रेसिडेंट है, हेड ऑफ द स्टेट है, सब कुछ उनके नेम पे होगा। उनके ना होने से पार्लियामेंट अधूरी है, क्योंकि parliament Lok Sabha, Rajya Sabha plus president से मिलकर के बनती है। मान लीजिए कि बहुत महत्वपूर्ण कोई बिल ही पास होना है या बहुत महत्वपूर्ण किसी ऑर्डर पर सिग्नेचर करवाने हैं, इमरजेंसी प्रोक्लेम करानी है सपोज़ करिए, और एक शाम पहले कोई ऑपोजिशन में या कोई भी पर्सन उन पर किसी भी तरह से कोई क्रिमिनल एफआईआर लगा करके कुछ इस तरह का अरेस्ट करवा दिया जाए तो प्रेसिडेंट ही दफ्तर से गायब रहेंगे। आप कहेंगे वाइस प्रेसिडेंट उनकी जगह ले लेंगे, उनको भी उठवा देंगे, तो इस तरह से तो प्रॉब्लम चलता रहेगा। फिर प्रेसिडेंट के इलेक्शंस जो हैं वो ज़्यादा वाइडर इलेक्टोरल कॉलेज से बनते हैं वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन से कंपैरेटिवली। वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्टोरल कॉलेज थोड़ा सा रिस्क कम होता है, रिस्ट्रिक्टेड होता है, पार्टिसिपेशन रेट कम होता है, लेकिन प्रेसिडेंट का जो होता है वो ज़्यादा होता है। ये भी एक चीज़ है। तो प्रेसिडेंट ही प्रेसिडेंट की जिम्मेदारियाँ निभाएं, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है लोकतंत्र के लिए, ना कि मेजॉरली वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट की ऑफ ड्यूटी निभाते जाएं जबकि प्रेसिडेंट ऑफिस में ना हो। ये समझना हमें ज़रूरी है। तो ऐसे में अगर हम देखें तो president head of the state हैं, कंट्री पॉलिटिक्स पूरी तरह से डिस्टेबलाइज हो सकती है, एक तरह से पार्लियामेंट पैरालाइज हो सकती है, काम धाम सब रुक सकते हैं, और बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजंस कई बार एग्जीक्यूटिव एक्शंस के बेसिस पे लेने होते हैं। कई बार मान लीजिए कि बहुत महत्वपूर्ण पार्लियामेंट ही नहीं चल रहा, बहुत महत्वपूर्ण ऑर्डिनेंस इशू कराना है, and it is very very important, कोई फूड सिक्योरिटी से जुड़ा, या मान लीजिए रातों रात ऑर्डिनेंस लाना है, कोरोना जैसा कोई पेंडेमिक आ गया और नेक्स्ट डे से कुछ इस तरह से सप्लाई चेन को लेकर के या फूड क्रॉप्स को लेकर सप्लाई करने को लेकर के ऑर्डिनेंस चाहिए अपन को, लेकिन पता लग रहा है कि एकदम से ही उसी समय राष्ट्रपति का भी एफआईआर करा करके क्रिमिनल केस में अरेस्ट कराया जा रहा है या कुछ भी किया जा रहा है। तो किसी तरह कोई किसी कोर्ट में कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग, ये क्या हो, कैसे होगा कि उस देश का राष्ट्रपति कोर्ट कचहरियों के धक्के खा रहा है क्रिमिनल केस में, उस पर दलीलें चल रही हैं, दफाएँ चल रही हैं। समझिए इस बात को और मान भी लीजिए, थोड़ी देर के लिए सोचिए समझिए कि प्रेसिडेंट को मान लीजिए सज़ा मिल गई, इमेजिन करिए मिल गई सज़ा, आपने दे दी किसी तरह से कि नहीं मुझे ये ये वाला प्रोविज़न मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, मुझे दिलानी है उसको सज़ा, उसने सामने मेरे मारा गोली, चलो मिल गई। तो प्रेसिडेंट को शक्ति मिली हुई है कि वो सज़ा माफ़ भी कर सकते हैं। प्रेसिडेंट को शक्ति मिली कि नहीं मिली? एट the end अगर आपको मौत की सज़ा माफ़ी मिल सकती तो प्रेसिडेंट से मिल सकती। आपकी सज़ा कम कर सकते हैं, बदल सकते हैं, कम मतलब क्या नहीं उनके पास, कौन को कम्यूट कम्यूट करने की, रिस्पाइट करने की, रिप्राइव, वो बहुत सारी ताकतें हैं। वो अपने ऑर्डर इशू करके अपनी कर लेंगे सज़ा माफ़, कहेंगे दे दो सज़ा, ले लो मज़े। ये ऐसा नहीं हो सकता। उसका रीज़न ये है कि अब आप कहेंगे सर फिर उसने तो मर्डर किया है, फिर हम क्राइम को प्रमोट कर रहे हैं। हाँ मर्डर किया है तो किसने कहा कि उनको सज़ा नहीं मिलेगी? मैंने बोला जब तक उनका टर्म ऑफ ऑफिस है, अब टर्म ऑफ ऑफिस तो आप ख़त्म कर दीजिए अगले दिन ही, क्योंकि इम्पीचमेंट लेकर के आइए, महाभियोग चला दीजिए उनके खिलाफ, इनकैपेसिटी और मिसबिहेवियर के ग्राउंड पे तो उन्होंने अब किसी की हत्या कर दी है, it is a clear cut misbehaviour, और उनकी इनकैपेसिटी है ऑफिस को होल्ड करने की। उनको आप कौ, कौन सा सांसद सा, साथ नहीं देगा कि नहीं प्रेसिडेंट ने मारा भी है, कुछ सोच के मारा होगा, मैं तो नहीं इस पर साइन करूँगा या मैं नहीं वोट दूंगा। तो आप इम्पीच करिए उनको, इम्पीच करके टर्म ऑफ ऑफिस ख़त्म हो जाएगा, और फिर टर्म ऑफ ऑफिस ख़त्म हो गया कल उनका, तो फिर आप उनके ऊपर चलाइए। क्योंकि लेकिन यहाँ पर देखिए कितना इस्टेब्लिश करना पड़ेगा। इम्पीचमेंट अगर आ रहा है तो जो क्राइम क्रिमिनल ऑफेंस अगर कोई है, it must be very very strong. ऐसा नहीं है कि प्रेसिडेंट पे आरोप लगा कि इन्होंने बटुआ चोरी किया है, इन्होंने मेरा ये किया है, इन्होंने मेरा वो, पता लग रहा है प्रेसिडेंट के खिलाफ इस देश में एक हज़ार याचिकाएं चल रही फलाना फलाना कोर्ट में, तो प्रेसिडेंट तो केस भुगत रहे हैं क्रिमिनल के, कभी कहीं कभी कहीं क्रिमिनल केस भुगत रहे हैं, फिर तो काम हो गया देश का समझो। फिर तो कोई ज़िंदगी में कभी प्रेसिडेंट नहीं बनना चाहेगा, क्योंकि देखो कांड करेगी सरकार, प्रेसिडेंट को चलना है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड एंड एडवाइस से, साइन सिग्नेचर प्रेसिडेंट के होंगे, और एक तरफ से गवर्नमेंट को पैरालाइज करने के लिए, एक तरफ से लेजिस्लेचर को पैरालाइज करने से, एक तरफ से प्रेसिडेंट से रंजिश निकालने के लिए पूरे भारत भर में छत्तीस एफ आई आर करा दीजिए आप। प्रेसिडेंट मेरे घर आए थे एक बारी और मुझे बड़ा परेशान करके गए थे, चलिए हो गया केस, अब बैठे रहिए। समझ आई? आप किसी को उस एक्ट के तहत डिनाई नहीं कर सकते ना कि नहीं तुम प्रेसिडेंट के खिलाफ कंप्लेंट नहीं कर सकते, वो तो प्रेसिडेंट है, उन्होंने चाहे तुम्हारे साथ। उसमें बस ये है कि प्रेसिडेंट को इम्यूनिटी है, सीधा ही काम खत्म कर दिया। अब आप कहेंगे सर उसमें मेंशन कर सकते थे किस किस क्राइम से, अब ऐसा कितना मेंशन करें किस किस क्राइम से, वो ब्लैंकेट इम्यूनिटी उनको दे दिया, लेकिन वहाँ पर प्रेसिडेंट को इम्यूनिटी दिया है, उस पर्सन को तो नहीं दिया जो प्रेसिडेंट है।
गोली उस पर्सन ने चलाई है और हमारे लिए प्रेसिडेंट की जो पोजीशन है वो अक्षुण्ण है, अखंड है वो, उसको हम अक्षुण्ण और अखंड ही रखेंगे। पर्सन जिसने गोली चलाई है उससे हम स्ट्रिप कर लेंगे प्रेसिडेंट का ओहदा अगले ही दिन इम्पीच करके, और फिर उसको सजा देंगे। बट वो कितना स्ट्रांग होगा, वो प्रोसेस इम्पीचमेंट होना ही इसलिए है, इट मस्ट बी क्लियरली और विजिबली एस्टेब्लिश्ड कंसेप्ट कि इन्होंने मारा है किसी पे, कुछ किया है। आम छोटी मोटी बातों पे कुछ होना ही नहीं है। आई बात समझ में? इस तरह से ये इम्यूनिटी देना ज़रूरी था समानता के आस्पेक्ट में, क्योंकि फिर प्रेसिडेंट की कोई समानता नहीं रहेगी। मान लो प्रेसिडेंट के साथ ये हो गया और प्रेसिडेंट कल जाके कहें अखबार में स्टेटमेंट की मैंने तो गलती ही कर दी प्रेसिडेंट बन के, कांड सारा सरकार करती है और दुश्मनियाँ मुझसे लोग निकाल रहे हैं, कोई तैयार नहीं होगा राष्ट्रपति बनने को। आई बात समझ में? ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो वो वहाँ पर दी गई है। फिर यहाँ पे प्रेसिडेंट भी आ जाते हैं और गवर्नर ऑफ द स्टेट्स भी आ जाते हैं, क्योंकि हमारी कंट्री में ना यार पॉलिटिक्स, वेंडेटा पॉलिटिक्स बहुत है, बदले की भावना से राजनीति बहुत है, क्योंकि पॉपुलर डेमोक्रेसी है। ऐसे में बदले की भावना के तहत देखिए आप यूज़ कर सकते हैं, जिस भी किसी एमएलए के क्षेत्र में थाना आ रहा है उसका इन्फ्लुएंस है, और थाने से ही क्रिमिनल प्रोसीजर शुरू, मतलब लिटरली आपके यहाँ नाम पर एफआईआर दर्ज हुआ और वहाँ पर लोकल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से मजिस्ट्रेट से आपने ऑर्डर निकलवा दिए कि सलमान खान हाजिर हो तो फिर होना है, है ना, अब होना ही है, फिर अब वो होना ही। और पर्सनल प्रेजेंस से भी छूट नहीं मिल रही कि पर्सनल इन बॉडी प्रेजेंट होना है। अब ऐसे राष्ट्रपति इन बॉडी प्रेजेंट होना है, पहले तो बूढ़ी उम्र में उनको राष्ट्रपति बना के बैठा दिया, अब इन बॉडी उन्हें प्रेजेंट कराते रहते हैं भारत के कभी किस कोने में कभी किस कोने में। इट इज़ नॉट पॉसिबल। आई बात समझ में? समझिए इस बात को। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। नो प्रोसेस ऑफ अरेस्ट और इम्प्रिजनमेंट, कोई कोर्ट उनकी टर्म ऑफ ऑफिस के दौरान उनके खिलाफ अरेस्ट ऑर्डर या इम्प्रिजनमेंट का ऑर्डर कोई कुछ नहीं होगा, नॉट एट ऑल। जब उनके खिलाफ कोई क्रिमिनल प्रोसीजर प्रोसीडिंग ही नहीं हो रही है किसी भी तरह से, तो फिर उनका अरेस्ट इम्प्रिजनमेंट कैसे? और दूसरा, मान लीजिए कि कोई सिविल प्रोसीडिंग भी हो रही है तो भी इम्प्रिजनमेंट और अरेस्ट के ऑर्डर नहीं आएंगे जब तक वो टर्म ऑफ ऑफिस उनका चल रहा है। इस बात को समझ के चलो मेरी बात को। कई बारी कुछ सिविल प्रोसीडिंग्स में अरेस्ट इम्प्रिजनमेंट होता है, उसमें भी, भी नहीं होगा क्योंकि टर्म ऑफ ऑफिस में है। टर्म ऑफ ऑफिस खत्म करना पड़ेगा, ये क्लॉज इसलिए इससे डिफर कर गया। पहले में तो क्रिमिनल प्रोसीडिंग चलेगी नहीं, लेकिन राष्ट्रपति पे राष्ट्रपति पद पे रहते हुए सिविल प्रोसीडिंग चल सकती है। ये बात याद रखना, सिविल प्रोसीडिंग चल सकती है, ठीक है। देखो अपनी पत्नी डोमेस्टिक वायलेंस कर रहा है, रोज झपड़ा देते हैं पकड़ के घर पे ही, रोज ही रोज सुबह ही हो रहा है नाश्ते टेबल पे। तो ऐसे में अब वो कंप्लेंट कर रही हैं कि भाई देखिए बनती नहीं है, बड़ी परेशानी में हूँ, या कोई और संपत्ति का मामला चल रहा है, या कुछ भी और चल रहा है, बच्चों को संपत्ति नहीं दे रहे, कुछ नहीं कर रहे हैं, बच्चे ऐसे ही घूम रहे हैं सड़कों पे, तो उनके खिलाफ सिविल प्रोसीडिंग तो चल सकती है, लेकिन उसमें यह है कि सिविल केस चल रहा है, उसमें वो क्रिमिनल कैपेसिटी नहीं होता, सिविल कैपेसिटी का केस है वो, वो चलता रहेगा, लेकिन उसके लिए दो महीने का नोटिस पहले प्रायर देना पड़ता है, प्रेसिडेंट को नोटिस देना पड़ता है पहले, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो फिर अरेस्ट इम्प्रिजनमेंट तो उस मामले में भी नहीं आप करा सकते जब तक वो टर्म ऑफ ऑफिस में है। कोई सेटलमेंट है, कोई मान लीजिए हर्जाना लगाना है, कोई संपत्ति का मामला हल कराना है, क्योंकि सिविल प्रोसीजर में क्या होता है, क्रिमिनल प्रोसीजर में जैसे सजाएं मिलती हैं, सिविल प्रोसीजर में सेटलमेंट होता है, उसमें सेटलमेंट मिलता है कोर्ट की तरफ से, हल मिलता है, क्रिमिनल में सजाएं मिलती हैं। ये बात याद हुई? तो इस तरह से वो कह रहे हैं कि नो प्रोसेस और arrest, no process of arrest और इम्प्रिजनमेंट, नो सिविल प्रोसीडिंग, कोई सिविल प्रोसीडिंग भी नहीं होगी प्रेसिडेंट के खिलाफ और गवर्नर के खिलाफ जब वो ऑफिस में है तब, या ऑफिस में एंटर होने से पहले उन्होंने कुछ किया था। मान लीजिए मैं आज एक नॉर्मल एक लेमैन हूँ, मान लीजिए मैंने आज कोई ज़मीन जायदाद का मेरा किसी तरह कोई प्रॉब्लम था, झगड़ा था, चार महीने बाद मैं राष्ट्रपति बन गया। मेरे राष्ट्रपति बनने से पहले वाले मामलों को लेकर के और राष्ट्रपति बनने के बाद अगर मेरा कोई सिविल इशू हुआ है, कोई प्रोसीडिंग नहीं शुरू होगी अनलेस अनटिल जब तक मुझे दो महीने का नोटिस नहीं दिया जाता, है ना।
नहीं दिया जाता।
कई बार रंजिशें इस तरह से भी निकलती, खानदान कोई बर्दाश्त नहीं हो रहा, राष्ट्रपति बन गया हमारे घर से, कहेंगे छः साल पुरानी इसने कुछ कांड किए थे, इसका चलाते हैं केस, इसको उतारते हैं अभी पकड़ के। तो नहीं, ऐसा नहीं है, वो पहले भी कुछ किया था तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। प्रॉब्लम तो तभी आती है जब कोई कुछ बन जाए, तभी उसकी टांग खींचना चाहते हैं हर कोई, तो वो तब भी नहीं। आप दो महीने का नोटिस देंगे आपको, नोटिस में सारे तथ्य प्रमाणित ये वो सारी चीज़ें होती हैं, उसके बाद फिर आप भी अपना प्रिपरेशन टाइम मिलता है, आप अपनी प्रोसीजर को स्टार्ट करते हैं। वो कोई दिक्कत, सिविल केस चलता रहेगा, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। ऐसा नहीं है कि एकदम से डिस्टेबलाइजेशन हो जाएगा या कुछ हो जाएगा क्रिमिनल प्रोसीडिंग की तरह, क्योंकि क्रिमिनल प्रोसीडिंग तो किसी भी हेनस लेवल तक जा सकती है ना, इस चीज़ को समझना हमें ज़रूरी है। ओके, तो वही उसमें कहा गया है कि गवर्नर के खिलाफ, राष्ट्रपति के खिलाफ, जब वो पहले कर लिया ऑफिस में एंटर होने से पहले या ऑफिस में एंटर होने के बाद अगर कोई सिविल मैटर एग्जिस्ट कर रहा है, दो महीने का नोटिस दीजिए, उसके बाद कार्रवाई शुरू करिए, उसके पहले नहीं हो सकता है। नोटिस सर्व होने से दो महीने की डेट चाहिए अपन को, तो कर सकते हैं। तो सिविल प्रोसीडिंग अपन कर सकते हैं, बट नो इसलिए लिखा है कि दो महीने से पहले नहीं, दो महीने का नोटिस देंगे। ये क्रिमिनल प्रोसीडिंग कंप्लीट ब्लैंकेट है, कोई क्रिमिनल प्रोसीजर कॉन्टिन्यूअस फॉर्म में है, पीछे से चलता आ रहा है, या कोई क्रिमिनल प्रोसीजर अभी उनके द्वारा हो रहा है, तो फिर उसको बनाएंगे ही क्यों? सोच करके देखिए ना कि कोई अगर राष्ट्रपति है, बन रहा है, तो उसका कोई कैरेक्टर देखा ही जाता है, सारा उसका एलिजिबिलिटी देखी जाती है, सब कुछ होता है कि पता लगा कि कोई मतलब कि वो दुनिया जहान का कोई गैंगस्टर है, माफिया, उसको आकर के कह रहा है आओ आओ हमारा राष्ट्रपति बनो, है ना, गणतंत्र को तुम संभालो, हाईएस्ट ऑफिस, पहले पहले नागरिक बन जाओ, आ जाओ, है ना, तो फिर तो उस सरकार को उठा के फेंक दोगे आपको कि क्या बना रहे थे वे, पहला नागरिक बना रहे थे, तो फिर ऐसा नहीं, तो ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। और ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया गवर्नर के मामले में ये इम्यूनिटीज़ हैं, लॉजिकली बनती है ना,
Yes sir.
लॉजिकल उनके ऑफिस में रहते हुए उन्होंने कोई ड्यूटी या फिर किसी तरह की उनकी पावर एक्सरसाइज की तो नहीं बनता ना उनको इस तरह से उनको जिम्मेवार ठहराना। वो तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के कहने पे कर रहे थे। फिर क्रिमिनल प्रोसीडिंग तो कोई कुछ कुछ भी कह देगा उनके खिलाफ तो प्रोटेक्शन देना बनता। टर्म ऑफ ऑफिस एंड करो, फिर कर लो जो करना। उसके बाद सिविल प्रोसीडिंग में दो महीने का नोटिस उनको दे दीजिए। सिविल प्रोसीडिंग में तो बहुत छोटे छोटे मामले सिविल के मामले होते हैं ना, उसके लिए उनका टर्म ऑफ ऑफिस एंड करना क्यों जरूरी है कि टर्म ऑफ ऑफिस एंड कर करके केस चलेगा। अगर ऑफिस में रहते हुए छोटा सा मामला सिविल प्रोसीडिंग का चल सकता है, चला लीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आई बात समझ? अरेस्ट और इम्प्रिजनमेंट का ऑर्डर नहीं आ सकता जब तक टर्म ऑफ ऑफिस है, अरेस्ट इम्प्रिजनमेंट नहीं आ सकता। तो वो भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसको भी समझिए। तो ये इसमें बताया गया है बस। अगला आर्टिकल 361 ए क्या कह रहा है? No person shall be liable to any civil or criminal proceedings in any court in respect of the publication in a newspaper or telecast in radio or television. वो मैंने लिखा नहीं। Publication in a newspaper or telecast in a radio and television of a substantially, यहाँ पर बात समझिए, substantially true report of any proceeding of either house of parliament and legislature, of either house of parliament and legislature. ठीक है, ये बात समझ में आई? तो आप अगर कभी कभी भी देखिए तो आपको एक चीज़ नज़र आती होगी। देखिए, पहली बात तो पार्लियामेंट एंड लेजिस्लेचर का कवरेज जो है वो कवरेज के लिए टेलीकास्ट के जो आ, कवरेज का राइट है किनके पास है? लोकसभा टीवी, राज्यसभा टीवी, और बाकी सब जो हैं वो उनके सौजन्य से ही चलाते हैं।
लोकसभा राज्यसभा टीवी के पास है। Yes sir.
Lok Sabha TV, Rajya Sabha TV ऐसा लिखा होता है और सौजन्य से चल रहा है, उधर से ही चल रहा है। इसका मतलब क्या है कि लोकसभा टीवी, राज्यसभा टीवी की क्या है, डायरेक्ट फीड दे दी जाती है, सीधा ही चला दो। उसमें बहुत ज़्यादा व्यूज़ इंटरप्रिटेशंस का स्कोप नहीं रहता, वो सब्सटेंशियली बहुत ट्रू, सब्सटेंशियली ट्रू रिपोर्टिंग होती है लोकसभा राज्यसभा की। एक समय में न्यूज़पेपर, अब न्यूज़पेपर वहाँ पर अंदर चैम्बर बना रहता है। आज तो मान लीजिए कैमराज आ गए, सब कुछ हो गया, लोकसभा राज्यसभा की प्रोसीडिंग्स वाया चैनल्स बाहर आ रही है, लेकिन जब ये चैनल नहीं थे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का सिस्टम नहीं था, तब उस हाउस में क्या चल रहा था आपको कैसे पता चलता था? अंदर गैलरीज होती हैं, उसमें आम जनता बैठती है, पत्रकार बैठते हैं अंदर। हाउ गैलरियाँ देखी, ऊपर गैलरी बत्तियाँ बंद करके बैठे रहते हैं जो अंधेरे से में, वो आप जैसे मेरे जैसे लोग होते हैं। ऐसा नहीं है कि घूमने चले गए दिल्ली और थोड़ा टाइम मिला तो चलो लोकसभा लगी हुई है चलो अंदर चलते हैं, ऐसा भी नहीं होता। उसके लिए पहले से पास बनते हैं, पूरी स्पेशल परमिशंस होती है, सारा कुछ होता है। पूछा जाता है कि भाई आपको क्या आग है, क्यों जाना चाहते हो, क्यों पढ़ना चाहते हो, क्यों देखना चाहते हो। कुछ रिसर्च स्टूडेंट्स होते हैं, कुछ न्यूज़पेपर वाले होते हैं, आम जनता होती है, अनुभव लेने जाते हैं, तो वो वहाँ पर जा कर के बैठ जाते हैं। उसमें से न्यूज़पेपर खबर लिख करके लेकर के आते हैं, बाहर छापते हैं। अब क्या होने लगा था, धांधलियाँ होने लगी। अंदर कुछ बोल रहे हैं सांसद, अब ना तो लाइव टेलीकास्ट है ना कुछ, अंदर सांसद कुछ बोल रहे हैं, इन्होंने ला करके अखबार में कुछ और लिख रहे हैं, बाहर बाहर आकर के और लिख रहे हैं, इनको तो टांग रहे पकड़ पकड़ करके फिर। तो ये खास तौर पर इमरजेंसी के समय में हुआ और उसके बाद तो इसको रिपोर्टिंग को रोका भी गया। तो उसके बाद में फिर अमेंडमेंट ला करके प्रोसीजर लाया गया कि नहीं रिपोर्टिंग हो सकती है, और फिर उस रिपोर्टिंग के करने पर किसी तरह की उन पर कोई कार्रवाई भी नहीं होगी। समानता, इनफैक्ट ये समानता आई है कि जनता का अधिकार बनता है कि उनको लोकसभा राज्यसभा में क्या चल रहा है पता लगे, क्योंकि देखिए आपके रिप्रेजेंटेटिव हैं लोकसभा राज्यसभा में, उनके वाया पूरा देश चल रहा है, वो अंदर एक बंद कमरे में बैठ के क्या कर रहे हैं आपको कैसे पता लगेगा जब टेलीकास्ट ही नहीं था।
थोड़ा इमेजिन करो कि अंदर क्या चल रहा है, आपको पता तो कुछ भी नहीं है, तो आपको कैसे पता चलेगा कि वो हो क्या रहा है वहाँ पर? उसको पता करने के लिए एक ही मात्र तरीका है कि वहाँ पर हो रही गतिविधियों की रिपोर्टिंग हो और वो बाहर आए, लेकिन वो रिपोर्टिंग जेन्युइन होनी चाहिए, अदरवाइज़ तो आप पूरी कंट्री को डिस्टॉर्ट करके रख देंगे। एक एक सांसद कैसे जा जाके लोगों को बताएगा कि नहीं जो परसों अखबार में छपा हुआ था वो गलत छपा था, इसलिए इसको रोक दिया गया था एक समय के लिए। आई बात समझ में? फिर उसको चलाया गया और वहाँ पर फिर उसको प्रोटेक्शन दी गई, इम्यूनिटी दी गई है कि वहाँ पर यह कहा गया है कि उन पर किसी तरह की कार्रवाई नहीं होगी किसी पर्सन को, क्योंकि लोगों ने रिपोर्ट करना छोड़ दिया था, पत्रकारों ने रिपोर्ट करना छोड़ दिया था। कहते भाई लोकसभा राज्यसभा रिपोर्टिंग हम नहीं करेंगे, उठा करके टांग दिया जाता है, हमें किसी तरह कोई राइट्स ही अवेलेबल नहीं है, हम एक स्वतंत्र पत्रकार के तौर पर काम ही नहीं कर पा रहे। जब बात लोकसभा राज्यसभा की प्रोसीडिंग की आ जाती है तो फिर उसमें स्पेशली लोकसभा राज्यसभा की प्रोसीडिंग, इधर हाउस ऑफ पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग को लेकर के फोकस करके यह बात डाली गई कि आर्टिकल 361 ए के तहत हम आपको इम्यूनिटी प्रोवाइड कर रहे हैं कि अगर आप सब्सटेंशियली ट्रू रिपोर्टिंग कर रहे हैं तो आप पर कोई कार्रवाई नहीं होगी, हम गारंटी करते हैं आपको।
Yes sir.
आई बात समझ में? तो आर्टिकल 361 ये कहता है कि no person shall be liable to any civil or criminal proceedings in any court in respect of the publication in a newspaper of a substantially true report of any proceeding of either house of a parliament or legislature.
Parliament.
Okay, next, no member of parliament article 105 और no member of state legislature article 194।
Yes.
चाहे वो पार्लियामेंट का कोई मेंबर है, लोकसभा राज्यसभा का एमपी, चाहे वो लेजिस्लेचर का कोई मेंबर है एमएलए, वो पार्लियामेंट के अंदर या लेजिस्लेचर के अंदर या पार्लियामेंट और लेजिस्लेचर की बनी कमेटीज़ के अंदर कुछ भी बोलता है या वोट करता है, उसके लिए भारत के किसी कोर्ट में कोई कार्रवाई नहीं होगी।
Yes.
कुछ भी बोलता है और या वोट करता है, कुछ भी बोला। अब पार्लियामेंट के अंदर आपको बोलने की पूरी स्वतंत्रता है।
Yes sir.
अब मान लीजिए पार्लियामेंट में आप क्या बोल रहे हैं उसके लिए अगर आपके ऊपर लीगल कार्रवाइयाँ होने लगे तो फिर तो आपका तो काम तमाम हो गया। मतलब एक सरकार है, सरकार के कंट्रोल में लिटरली पुलिस है, और आप सरकार से लोकतंत्र के तहत पार्लियामेंट के अंदर ही ऑपोजिशन के तौर पर सवाल पूछते हैं, या आप सरकार के ही एमएलए हैं या सरकार के ही, सरकार मतलब कि सेम पार्टी के एमएलए हैं, सेम पार्टी के एमपी हैं, बट आप सरकार का हिस्सा नहीं है, आप मिनिस्टर नहीं है, लेकिन आपका अधिकार है अपने मिनिस्टर से पूछने का।
Yes sir.
तो आप कुछ भी पूछ रहे हैं उसके लिए वो आपको कहे बेटा तूने बहुत पूछा, बड़ी फजीहत की, तेरे को टांगूँगा मैं बाहर जा करके, और उसने आपको बाहर जाते ही टंगवा दिया, काम खत्म कर दिया आपका, तो फिर तो संसद में कोई सवाल ही नहीं पूछेगा।
Yes sir.
और संसद में सवाल पूछे नहीं पूछेंगे तो लोकतंत्र खत्म, क्योंकि हम तो यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी में हैं, और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट ही ये है कि जो हमारी एग्जीक्यूटिव है यानी कि जो सरकार है वो रिस्पॉन्सिबल है टू the legislature, और लेजिस्लेचर में अगर सरकार से सवाल पूछने के अधिकारों का ही दमन होने लगे इस डर से कि सरकार तो दमन चक्र चला देगी हम पर, बाहर किसी तरह से केस डलवा कर खत्म कर देगी, फिर तो काम खत्म है। तो कोर्ट कचहरियों में तूने फला परसों ये पूछा था, तूने ये किया वो किया, तो कोर्ट कचहरी में भाग-, भागते रहेंगे तो कोई फायदा नहीं, सवाल नहीं पूछेंगे, डरेंगे।
तो उसे इसलिए फिर आप देखिए इसे पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस कहते हैं। आर्टिकल 105 के तहत, एक सौ चौरानवे के तहत उन्हें एक तरह की प्रिविलेजेस हैं ये, उनको इम्यूनिटी मिली कि किसी कोर्ट में वहाँ पे उन्होंने क्या बोला है उसके लिए कोई कार्रवाई नहीं चलेगी पार्लियामेंट के अंदर या लेजिस्लेचर के अंदर। और वहाँ पर उन्होंने क्या वोटिंग की है, मतलब पार्टी के खिलाफ ही वोटिंग कर दी है, पार्टी बिल लेकर के ही वोटिंग कर दी, इसके खिलाफ पार्टी उसे टंगवा नहीं सकती किसी कोर्ट में कि इसने हमारे साथ वोटिंग की। उसको आप डिस्क्वालीफाई कीजिए, आपने विप जारी किया था वो डिस्क्वालीफाई पार्टी से जाएगा, उसकी सदस्यता भंग हो सकती है यानी कि पार्लियामेंट की। वो सारी जिम्मेवारियाँ स्पीकर के ऊपर है, स्पीकर एक्शन लेंगे, पार्लियामेंट डिसाइड करे इन मामलों पे, जुडिशरी को बाहर रखा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जुडिशरी को पार्लियामेंट के इन दायरों में फंक्शनिंग पे बाहर रखा है। इसी तरह से आपको ये भी सुना होगा कि पार्लियामेंट में कहीं पर भी जजेस के कंडक्ट के ऊपर चर्चा नहीं होगी, मैंने पढ़ाया था। तो जहाँ जुडिशरी को इंटैक्ट रखा है वहीं पार्लियामेंट को भी इंटैक्ट रखा है कोर्ट के इन्फ्लुएंस से, कि कहीं लेजिस्लेटर लेजिस्लेटर जो हैं वो दबाव में ना आ जाए किसी तरह के, लोकतंत्र का हनन हो जाएगा, डेमोक्रेसी खत्म हो जाएगी अगर ऐसा होने लग जाएगा तो। इस वजह से उन्हें इम्यूनिटी देना जरूरी है। कुर्सियाँ उठा करके फेंकते हैं अंदर, माइक उखाड़ देखते हैं, क्या क्या करते हैं, उनको पता है किसी कोर्ट में कुछ होना नहीं है। हालांकि वहाँ पे साफ लिखा गया है कि बोलने और वोटिंग के लिए, अब जाकर घूसा मुक्का चलाने लगे अंदर और मतलब मान लो स्पीकर को चोट लग गई और दिमाग में खून का थक्का जम गया, खत्म हो गया, और आप कहें क्योंकि पार्लियामेंट के अंदर अंदर हुआ था हमने मामला सलटा दिया है ना, इसको मौत की सजा नहीं देनी। नहीं, अब इतना भी नहीं है, वोटिंग और बोलने तक, स्पीक और वोटिंग। मार रहा है, सोनू मुक्के चला रहा है, आदमी को मार रहा है अंदर जा करके, स्पीकर को चढ़ के मार दिया, इस तरह से कोई स्पीकर नहीं बनेगा कि मेरी तो सिक्योरिटी कोई नहीं, एक तो किसी कोर्ट में मैं जा नहीं सकता अगर कोई मुझे मार भी दे, तुम लोग तो अपनी मर्जी का नया स्पीकर लेकर के आओगे और वो उसे सिर्फ डिसमिस करके छोड़ देगा कि इसकी सदस्यता भंग कर दी, अब मार दिया तो क्या करें। ऐसा नहीं हो सकता है। मारा है अगर, हत्या की तो हत्यारा है, फिर तो केस बेटा चलेगा उस पर, फिर समझ आई। लेकिन अगर वो बोल ही रहा है कुछ स्पीकर को, आप पक्षपात कर रहे हैं, आपने ये जो किया ये गलत किया है, ये अब इसके लिए आप उसको जाके कोर्ट में घसीटे कि इसने मेरी मानहानि कर दी है, वो तो वो तो कहेगा मतलब फिर मैं बोलूँ क्या, आप पक्षपात कर रहे थे, उसके लिए कुछ नहीं। लेकिन किसी को मार रहा है, घुसोन मुक्के चल रहे हैं, लात, ये तो कैसा प्रदर्शन कर रहे होंगे बताओ। इसलिए वो जब भी देखें तो ऐसे स्पीकर के मुंह की तरफ बहुत ज़्यादा गुस्सा आने पे पेपर उड़ा देते हैं, कहते हैं चलो ऐसे, और उड़ाते हुए बोलते हैं शेम शेम, वो कह रहे हैं बोलने की आज़ादी, शेम शेम ऐसे करते हैं, ठीक है, या फिर ऐसे ऐसे करते हैं शेम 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 शेम, या तालियां बजाने लग जाते हैं। तो वो बोलते हैं कि आज़ादी है, वोटिंग की आज़ादी है, लेकिन किसी को मारपीट पता लगे बेल्ट खोल के बेल्ट बेल्ट लपेट के, जैसे ही सामने वाला सवाल पूछने लगा मैं मंत्री हूँ, वो एक दूसरी पार्टी का एमएलए पूछने लगा, बेल्ट खोला लपेटा पूछ, चलावा मारा मुंह पे लोहा बकल उसके, और वो कह रहा मैं सवाल तो नहीं पूछता क्योंकि देखिए कोर्ट में तो मैं जा नहीं सकता इसके खिलाफ, और पार्लियामेंट में मेजोरिटी इन्हीं की पार्टी के 500 में से 490 सांसद इनके हैं, तो ये तो मुझे अंदर ही अंदर मार डालेंगे, मैं तो कभी जाऊंगा नहीं। ऐसा नहीं है कि कोर्ट में प्रोसीडिंग नहीं चलेगी तो तुमको अंदर भी कुछ नहीं, तो मतलब कि इन मामलों में चलेगी। लेकिन अगर वोटिंग और बोलने के मामले में उसको आज़ादी है, ये गलती कभी ना कर देना कि सांसद बन गए अब अंदर जाके गुंडागर्दी फैलाएंगे, गुंडागर्दी कहीं भी अलाउड नहीं है, ठीक है।
आर्टिकल 31 सी तो मैंने कल ही पढ़ा दिया था। आर्टिकल आर्टिकल 31 सी जहाँ आता है राइट टू इक्वलिटी आर्टिकल 14 वहाँ से चला जाता है। आर्टिकल 31 सी के तहत यही है कि सरकार को आदेश है कि directive principle of state policies को आप लागू करें। उसके लिए वो कानून बना करके उन्हें लागू करते हैं। वो कानून बनाने के लिए थोड़ा सा उन्हें इस तरह कानून बनाने पड़ते हैं, जैसे आर्टिकल 39 बी सी के तहत अगर आप देखें तो वहाँ पर आपको दिख रहा है फ्री लीगल एड का प्रोविज़न है। तो एक तरफ कह रहे हैं कानून की नज़र में सब बराबर हैं, लेकिन दूसरी तरफ आप एक गरीब को लीगल एड फ्री दे रहे हैं लेकिन दूसरों को नहीं दे रहे हैं, तो वो कह सकते हैं दोनों आदमी की हम दोनों में आपने फर्क कर दिया, तो नहीं, वो कर सकते हैं आप, वो करना ज़रूरी है क्योंकि इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है, दोनों को बराबर संरक्षण देना है। एक तो जुडिशियल सर्विस ले सकता था, दूसरा ले नहीं सकता था, तो उसको भी आपने दी ताकि जस्टिस पहुंचे। इसी तरह से बच्चों की हेल्थ और न्यूट्रिशन के लिए आपको आ, कई तरह की न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने की ज़रूरत है, वो एक्स्ट्रा आप उनको दे सकते हैं। फ्री एजुकेशन आप उनको दे सकते हैं। बड़े बच्चे नहीं कह सकते कि हमें समानता नहीं दे रहे, हमें फ्री एजुकेशन नहीं दे रहे, वो ज़रूरी था वहाँ पर इक्वल। तो वहाँ पर आर्टिकल थर्टी वन सी एंटर करता है, थर्टी आर्टिकल फोर्टीन निकल जाता है, ऐसा कोर्ट बोलता है। फॉरेन सॉवरेंस, रूलर्स आते हैं, एम्बेसडर्स आते हैं, डिप्लोमेट्स आते हैं, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन और उसकी एजेंसीज, इन सबको डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी मिली हुई है। आपने सरफरोश मूवी देखी होगी, उस सरफरोश मूवी में लास्ट में सीन देखा होगा आपने, नसीरुद्दीन शाह के साथ वो मिस्टर बेग होते हैं, वो पाकिस्तान से आते हैं, उनके डिप्लोमेट होते हैं, और वो यहाँ पर आमिर खान को कह रहे होते हैं कि तुम मुझे नहीं मार सकते क्योंकि मेरे पास डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी है, डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी के तहत तुम मुझे नहीं मार सकते। आमिर खान को भी पता होता है कि मैं नहीं मार सक मार सकता क्योंकि वो नसीरुद्दीन शाह भी पाकिस्तान से है, वो डिप्लोमेट भी पाकिस्तान से ही है, वो नसीरुद्दीन शाह के हाथों उसको मरवा देता है और बाद में उसको खुद टोक देता है, बस ख़त्म कहानी। तो कुल मिलाकर के डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी, अब पता लग रहा है एम्बेसडर यहाँ आए, अभी लैंड ही हुए हैं, मान लो पाकिस्तान के एम्बेसडर रह रहे हैं वहाँ पर, अगले ही दिन कोई केस उन पर डाल दिया क्रिमिनल और लगे उनके कोर्ट में ट्रायल करने और ख़त्म कर दिया उनको ट्रायल कर करके ही, ट्रायल के दायरे ख़त्म कर दिया। जैसे विकास दुबे ठोक दिए यूपी में, वो तो पता लगा एम्बेसडर गली गली दौड़ रहा है, गोली मार के मार दिया। और कोई पूछ रही कंट्री हमारा एम्बेसडर क्यों मारा, केस चल रहा था उस पर, उस पर तो केस चल रहा था ना, उसने गया था कुंभ का मेला देखने, वहाँ पे लड़की में हाथ डाल दिया उसने और हम केस चला रहे थे, बस ख़त्म कर दिया, गोली मार दी। यूपी भाग रहा था, क्या करे, भाग रहा था, गाड़ी उल्टा दी उसने, पुलिस वालों की उल्टा दी, उल्टते उल्टते गोली चल गई पॉकेट में से, गोली पॉकेट में से निकल गई और उसको लग गई। क्या करें अब, तो ऐसे चल जाती हैं हमारी गोलियां, बंदूकें बेताब पड़ी हैं कब से। तो ऐसे तो कोई एम्बेसडर ज़िंदगी में यहाँ कभी आएगा ही नहीं। रूलर यहाँ पर पाँव रखने से पहले कांपेगा, कह रहे तुम्हारे यहाँ पैर रखो, केस कूस डाल के आदमी वापस ही नहीं जाने देते, अंदर ही पकड़ लेते हैं। ऐसा नहीं, उन्होंने कोई यहाँ पर अब जैसे, लेकिन ये भी है कि सर फिर मान लीजिए उनका रूलर आ गया, उनका कोई एम्बेसडर यहाँ आ गया, जहाँ एम्बेसडर रहते हैं, कहीं जाते ही होंगे राजस्थान में कोई शो देखने, कुछ देखने, अब वहाँ जाके कुछ कर दी बदतमीजी ऐसी, है ना, वहाँ पर बैठे बैठे कुछ भी कर दिया, तो इनको तो फिर कुछ करना ही नहीं, मतलब ये कुछ भी कर सकते हैं भारत में, हम लोगों की अपनी कोई इज्जत मान सम्मान नहीं है, ये आके हमारा कुछ भी करके चले जाएंगे। जब ये हमारे साथ ऐसा कुछ करेंगे तो फिर इनकी कंट्री को बताया जाएगा, इनकी कंट्री को फ़ोन लगाया जाएगा, एम्बेसडर आपके हमने रखे हुए हैं यहाँ पर अंदर, आपकी कलो, आपकी हम जो है इनको ले जाइए यहाँ से, एम्बेसडर बदल के भेजिए और इसके तहत इन पर केस चलाइए। तो देखिए हमारे भी कॉन्सुलेट वहाँ पर होते हैं, कभी कुछ हो तो फिर वो कंट्री हम पर प्रेशर फॉर्म कि इन्होंने ये किया है, हमारे लॉस के अकॉर्डिंग ये लीगल है, तो इसको अब, इनको अब हम भेज रहे हैं, अब आप फिर देख लीजिए इनके साथ क्या करना है, तो नया भेजिए। हम नहीं चलाएँगे प्रोसीजर, लेकिन वो फिर यहाँ से जाएँगे और फिर नया वहाँ से आएगा, वो, वो कंट्री डील करेगी उस चीज़ से। आई बात समझ में? ओके, तो ये चीज़ है, वरना वो फिर यहीं पर है। मान लीजिए उसने यहीं मार ही दिया किसी को, मान लीजिए मार दिया, कुछ भी हो गया, मान लीजिए छत पे चढ़ा हुआ है, लड़ रहा है, अपनी पत्नी को ही गिरा दिया, मान लीजिए पत्नी है, पत्नी ने पति गिरा दिया छत से, अब वो दोनों कहें पुलिस जाएगा तुम चलो निकलो, हम लोग फॉरेन डिप्लोमेट है, अपन निकट लेंगे और कल इसको गाड़ी में मैं फेंक दूँगी गंगा में कहीं पे। और आप कहें कि मतलब ये क्या है, पहले आपने छत से गिरा दिया, फिर आप खुद ही गाड़ी में से डाल देंगे कहीं भी, इस पर कुछ हम कर नहीं सकते। कहती नहीं फॉरेन डिप्लोमेट है, हमारी तो डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी है। ऐसा नहीं है। फिर उस कंट्री फ़ोन जाएगा कि इनको बुलाइए, उन्होंने मार मुर दिया एक दूसरे को, वो कहेंगे नहीं अभी नहीं हम बुला रहे इनका, ये लोग ऐसे ही हैं। तो फिर हम, फिर उनको भी पता है कि हमें जल्दी निकालो यहाँ से, वरना पता नहीं यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे साथ। आई बात समझ में? तो उनको हमें संरक्षण देना पता है। फॉरेन सॉवरेन यहाँ पर आए, उनके रूलर आए, इसलिए बेबाक होकर के ये लोग कहीं भी जाते हैं। नरेंद्र मोदी इतने मुल्कों में घूमे, बेबाक होकर के इसलिए घूमे कि पूरा श्योर था कि कहीं पर मेरे अगेंस्ट कुछ होगा नहीं। समझ आई? इनफैक्ट उनकी सोवर, उनकी सिक्योरिटी हमारी जिम्मेवारी पर होती है, पूरी जान लड़ा देते हैं हम उनको सिक्योरिटी देने के मामले में। सो फॉरेन सॉवरेन जैसे कि rulers, ambassadors, diplomat, United Nation organisation और उनकी एजेंसीज को भी इम्यूनिटी मिली होती है। तो ये कुछ इम्यूनिटी हैं president and governor of India से रिलेटेड और, अ, राज्यसभा लोकसभा की प्रोसीडिंग से जुड़ी हुई, उसके बाद पार्लियामेंट में बोलने की आज़ादी से जुड़ी हुई, लेजिस्लेचर में बोलने की आज़ादी से, डायरेक्टिव प्रिंसिपल के कुछ प्रोविजंस को इफेक्टिव बनाने की आज़ादी से और फॉरेन सॉवरेन से जुड़ी हुई। ये एक्सेप्शंस आर्टिकल 14 में रहती हैं। ये क्वेश्चंस ऑलवेज कंफ्यूज करते हैं। अब हम आर्टिकल 15 करेंगे। चलिए अब आर्टिकल 15 को देख लेते हैं। आर्टिकल 15 क्या कहता है? The state shall not, shall not, the state shall not discriminate against any citizen on grounds only of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल का पहला भाग है, जिसे समझना होगा। हम इक्वलिटी की ही बात कर रहे हैं और ये आर्टिकल 15 जो है ये प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन का आर्टिकल, आर्टिकल 14 राइट टू इक्वालिटी का था। ये प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन, जब आप जाएँगी prohibition, prohibition of discrimination on certain grounds, ये है आर्टिकल 15। और उसके तहत क्या कहा गया है, ध्यान से देखिए कि shall not discriminate against any citizen on grounds. तो ये क्या ऑल पर्सन्स को मिला है, मतलब कि ये फॉरेनर्स को मिलता है? नहीं। क्या ये लीगल पर्सन्स को मिलता है? नहीं। ये सिटीजन को मिलता है, ना फॉरेनर्स को ना लीगल पर्सन को। मैंने पहले ही पढ़ाया था आर्टिकल 15-16 नहीं मिलता उनको, आपको मिलता है।
Yes sir.
और यहाँ से क्या क्लियर हुआ, ये आपको स्टेट के अगेंस्ट मिला हुआ है, क्योंकि यहाँ पे स्टेट को ही गाइड किया गया है।
Yes sir.
So the state shall not discriminate against any citizen on grounds, यहाँ पे ये वर्ड देखिए ओनली, सिर्फ इन ग्राउंड पे स्टेट डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकता, पर बाकी अदर ग्राउंड्स पे डिस्क्रिमिनेशन हो सकती है।
Only.
इन ग्राउंड्स पे ही डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी, बाकी ग्राउंड्स पे डिस्क्रिमिनेशन हो सकती है। ओके, मैं अभी करके दिखाऊंगा आपको डिस्क्रिमिनेशन, देखना अभी पता चलेगा। कौन सी ग्राउंड पे डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकता? रिलीजन। आपको धर्म के आधार पर वो किसी चीज़ से वंचित नहीं करेगा। रेस, कि आप किस रेस से हैं, एथनिक, एथनिक कल्चर क्या है आपका, कास्ट क्या है आपकी, सेक्स क्या है, प्लेस ऑफ बर्थ। तो इससे पता लग रहा है जन्म स्थान। ये वही है डिस्क्रिमिनेशन जो हमने सदियों से झेली, किसी को जन्म के आधार से वंचित रखना, है ना, कि तुम्हारा जन्म जो है उस कास्ट में हुआ है तो तुम अब इस पोजीशन पे नहीं बैठ सकते, या तुम उस जाति के हो तुम हमारे बराबर, या तुम इस जगह पर नहीं बैठ सकते, तुम स्कूल के अंदर नहीं बैठ सकते, ऐसी बातें होती थी ना, है ना। या तुम उस एथनिक स्टॉक से हो, तुम मंगोल हो, या तुम फिर अफगान हो, या फिर तुम अफ्रीकी हो, इस तरह से एथनिक स्टॉक के बेसिस पे भी हम किसी के साथ भेद नहीं कर सकते। और या फिर तुम्हारा धर्म, तुम फलाना फलाना धर्म के हो, इनको रोक दिया हमने। लेकिन इनके अलावा अदर ग्राउंड्स पे तो हम डिस्क्रिमिनेट कर सकते हैं और उसकी अथॉरिटी हमें डिस्क्रिमिनेशन की मिली हुई है। सही बात है। अब देखो ओनली वर्ड को एक्सप्लेन करते हैं। मान लीजिए कि कोई पर्सन का बर्थ, हमने कहा बर्थ के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेट नहीं करना। मान लीजिए कि उस पर्सन का बर्थ हुआ है लंदन में, डन, तो पर्सन तो हुआ इंडियन ओरिजिन का। मान लीजिए इंडियन ओरिजिन का पर्सन है, इंडियन है, दिख रहा है हमको, उसका बर्थ लंदन में हुआ है, लेकिन वो ग्राउंड्स नहीं एड्रेस कर पा रहा है कि उसने सिटीजनशिप ले ली है, वो डिसेंट प्रूव नहीं कर पा रहा ना वहाँ पर, तो सिटीजनशिप उसको नहीं मिल पा रही।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
तो सिटीजनशिप के बेसिस पे तो हम उसके साथ डिस्क्रिमिनेट कर सकते हैं ना। तो हमने जब जॉब ऑफर करनी होती है तो उसमें आपसे पूछा जाता है ना कि नेशनैलिटी क्या है।
Nationality क्या है?
यूपीएससी का जब फॉर्म भरते हो तो उसमें क्या लिखते हो?
Indian.
Indian Nationality, नागरिकता का प्रमाण है ना आपका।
Yes sir. Yes sir.
अब वहाँ पर मैं उनसे यहाँ बैठा हुआ हूँ इंडिया में, ठीक है, और मैं मान लीजिए कि मैं मान लीजिए कि मैं क्रिश्चियन हूँ, क्या क्रिश्चियन के हिसाब से मैं हूँ, मैं यूके से आया हूँ, मैंने फॉर्म भरा यूपीएससी का, क्रिश्चियन यानी कि रिलीजन के आधार से मेरा कोई भी फॉर्म कैंसिल नहीं हो रहा,
नहीं हो रहा।
नहीं हो रहा, नहीं किया।
नहीं।
I can be anyone.
Yes sir.
पहली बात तो पूछा भी नहीं जा रहा है कि कौन हो तुम, धर्म क्या है, कैटेगरी पूछी जाती है, धर्म तो पूछा नहीं जाता।
Yes sir. Yes sir.
अच्छा, मैं यूरोपियन हूँ या मैं आर्यन हूँ, कोई भी हूँ, मेरा कोई फॉर्म में तो कोई फर्क नहीं। मेरी कास्ट अगर शेड्यूल्ड हूँ, Scheduled है मेरी कास्ट, वो शेड्यूल में है तो फिर तो बताना पड़ेगा, लेकिन इसके हिसाब से कोई भेदभाव तो नहीं कर रहे ना कि तुमको नहीं बैठने देना ये वो।
Yes sir.
अगर सेक्स वुमेन मैन कोई ऐसा तो नहीं, ट्रांसजेंडर कोई भी, प्लेस ऑफ बर्थ आपका कुछ भी हो सकता है, आप अफ्रीका में जन्म लीजिए, इंडिया में तो आपसे तो पूछते भी नहीं है प्लेस ऑफ बर्थ क्या है, नेशनैलिटी पूछी गई है।
Yes sir.
इसलिए कॉलम ही दो हैं, सेक्स पूछा गया है, Place पूछा गया है, और सिंपल एस्पेक्ट ये कैटेगरी पूछी गई है, बस इससे अलावा क्या ही पूछा गया है, ये पूछा गया है।
Yes sir.
अब वहाँ पे इंडियन नहीं लिख रहे हो, सिटीजनशिप नहीं मेंशन कर रहे हो, बाकी सब है आपके पास, तो उनको कह रहे हो तो आपने तो कहा था जन्म के आधार पर भेद नहीं करेंगे, बेटे लिखा है कि ओनली, ओनली इन ग्राउंड पे डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगे, अदर तो किसी भी ग्राउंड पे डिस्क्रिमिनेट करेंगे अपन, कर सकते हैं ना आर्टिकल 15 के मुताबिक। एक तो ये बात हुई, दूसरा इसमें कहीं रेजिडेंस की बात तो नहीं की गई, इसमें कहीं भी रेजिडेंस की बात की गई है? टेल मी, रेजिडेंस वर्ड आ रहा है कहीं पर भी कि आप रेजिडेंट किस किस एरिया के हैं या कहाँ पर हैं? तो इसीलिए अगर आप देखें तो आर्टिकल 15 के तहत कुछ राज्यों में जो रेजिडेंस एक क्राइटेरिया मेंशन करके वहाँ पर उन बच्चों को मेडिकल इंस्टीट्यूशंस या अदर कॉलेज में फ़ीस में कमी दी जाती है, कंसेशन दिया जाता है, फ़ीस में कंसेशन दिया जाता है। तो आप उस समय ये नहीं कह सकते कि आपके साथ डिस्क्रिमिनेट हो रहा है। क्यों नहीं कह सकते? क्योंकि आर्टिकल 15 में ओनली कंडीशंस हैं रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ birth.
Place of
Residence का तो जिक्र नहीं था।
yes
तो रेजिडेंस के बेसिस पर उन्होंने जो डिस्क्रिमिनेशन भी की उसमें आपके लिए डेट्रीमेंटल डिस्क्रिमिनेशन तो नहीं की, उनके लिए कंसेशन रखा है फीस का।
yes sir.
तो ये आप जब सिटीजनशिप वाले चैप्टर में वो जो लास्ट टॉपिक मैंने लीव किया था वो इसलिए किया है कि अभी ये करने के बाद वो समझ आएगा। तो आर्टिकल 15 इस चीज़ का जिक्र करता है और वही मैं अब आपको यहाँ पर पढ़ कर के बता देता हूँ कि सिटीजनशिप के आस्पेक्ट में ये बात कहाँ आकर के खड़ी होती है। वो कहते हैं कि the parliament, the constitution under article 15 prohibits discrimination any, uh, prohibits discrimination against any citizen on grounds of religion, race, caste, sex or place of birth, but not on the ground of residence. This means that the state can provide, that state government, the state can provide special benefits or give preference to its residents in matters that do not come within the purview of the rights given by the constitution to any citizen. For example, a state may offer concessions in fees for education to its residents.
यानी कि स्टेट आर्टिकल 15 में रेजिडेंस के को एक आधार बना करके अपने लोगों को वो प्रेफरेंसेस दे सकता है जिन जिन प्रेफरेंसेस को देने से बाकी लोगों का कोई भी ऐसा राइट कर्टेल नहीं हो रहा जो कॉन्स्टिट्यूशन ने उन्हें गारंटी किया है। तो अगर वो स्टेट अपने रेजिडेंट्स को फीस में कंसेशन दे रहा है मान लो, तो इससे बाकी लोगों को कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा किए गए आर्टिकल्स का तो कोई हनन नहीं हो रहा है, क्योंकि उनको वहाँ पढ़ने के अवसर तो मिल रहे हैं, एडमिशन लेने के अवसर भी मिल रहे हैं, सारी चीज़ें हो रही हैं। बट वो अपने रेजिडेंट क्योंकि बैकवर्ड होंगे, वीक होंगे, पुअर होंगे या जो भी है, वो चाहता है कि ये लोग पढ़ें, तो वो उनको अपने खाते में से पैसा देकर के कंसेशन दे रहा है। आई बात समझ में? ये क्लियर हुई कहानी? ओके, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। और ये भी mostly state colleges, state universities में होता है। सेंट्रल कॉलेज, सेंट्रल यूनिवर्सिटी में तो पूरे देश में एक जैसे ही कानून और एक जैसा ही सिस्टम होता है। तो अब हमें एक बात ये क्लियर हुई कि क्या आर्टिकल 15 के अंदर का जो क्लॉज 1 चल रहा है, यहाँ पर जो पहला भाग है, उस भाग में क्या ये किसी भी पर्सन को अवेलेबल है? नहीं, ये सिटीजन को अवेलेबल है। ये क्या किसके अगेंस्ट अवेलेबल है? ये स्टेट के अगेंस्ट अवेलेबल है। ये वाला भाग स्टेट के अगेंस्ट अवेलेबल है। और क्या इसमें सबसे महत्वपूर्ण चीज़, क्या डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकता है? नहीं, जो ग्राउंड्स मेंशन है सिर्फ उनके बेस पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना, अदर ग्राउंड्स पे डिस्क्रिमिनेट कर सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात डिस्क्रिमिनेशन वर्ड की, डिस्क्रिमिनेशन वर्ड का यहाँ पर इस्तेमाल कुछ ऐसा हो रहा है कि आप किसी के अगेंस्ट नेगेटिव डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते, आप किसी को डिस अनफेवरेबली डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते, आप किसी को हार्म करने के लिए डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते। मतलब आपने कोई डिस्टिंक्शन रखी है अगर, तो वो अनफेवरेबल नहीं होनी चाहिए, किसी को हार्म नहीं करनी चाहिए और किसी को पीछे की ओर नहीं ले जानी चाहिए। लेकिन आप पॉजिटिवली डिस्क्रिमिनेट कर सकते हैं और पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन के क्लॉज से ही रिजर्वेशन आता है। अगर मैं डिस्क्रिमिनेशन का कंसेप्ट ही ना रखूं तो फिर अल्टीमेटली यहाँ पर सोच करके देखिए कि रिजर्वेशन कैसे आया एजुकेशन में। एजुकेशन में रिजर्वेशन का स्रोत है आर्टिकल 15, और आर्टिकल 15 के एजुकेशन में रिजर्वेशन का स्रोत यहीं से जन्म लेता है, सोर्स यहीं से जन्म लेता है कि पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन की बात करते हैं हम। और पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन का मतलब यहाँ पर समानता को जब हम देखें तो समानता का, इक्वलिटी का मतलब यही है कि सभी को समान उपलब्धियाँ प्राप्त हों, उसके लिए समान सुविधाएँ देनी पड़ेंगी, संसाधन देने पड़ेंगे। तो सभी को समान संसाधन उपलब्ध हों, जैसे कि सभी को सम-, कानून का समान, कानून का संरक्षण समान प्राप्त होना चाहिए ना, उसके लिए हमने कमज़ोर को ज़्यादा संरक्षण दिया और मजबूत को थोड़ा कम।
यस कम दिया।
मैंने आपको उस दिन केस स्टडी के बारे में समझाया था मैन एंड वुमेन के एस्पेक्ट में, लेकिन क्लियर रहे इसमें कमज़ोर किसी को प्रतिबिंबित, किसी को हमने ये नहीं कहा कि कौन कमज़ोर है कौन नहीं, वो वहाँ पे डिटेलिंग दी थी हमने। इसी तरह से अब जब हमने कंसेप्ट, अब मैंने आपको पहले ही बताया कि ध्यान से अब यहाँ पर देखिए, मेन मुख्य मुद्दा यहाँ पर कौन सा आ जाता है कि इक्वेलिटी का मतलब यहाँ पर ये नहीं है कि सेम लाइन से ही सबको रेस में दौड़ाना।
इक्वलिटी का मतलब ये है कि जो सबसे कमज़ोर है उसको आगे रख करके दौड़ाना है, फिर उससे उससे थोड़े कम कमज़ोर को थोड़ा पीछे, सबसे मजबूत को पीछे से दौड़ाना है, फिर ये इक्विटी अचीव होगी। आई बात समझ में? ये एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। देखिए जैसे हमने कई बार ये कहा भी है, देखिए ये तीन बराबर हाइट के हमने मेज दे दिए, टेबल दे दिए, और यहाँ पर हम बात करते हैं ये दीवार है और दीवार के पार उधर गेम चल रही है। तो अगर तीन हाइट के दे दिए तो ये जो पाँच फुट वाला है ये तो बड़े आराम से मान लीजिए मैच देख पा रहा है, और ये जो चार फुट वाला है इसको हल्का फुल्का मैच नज़र आ रहा है, लेकिन मान लीजिए कोई तीन फुट का है उसको तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। तो ये इक्वालिटी कैसे हुई? तो इसके लिए हमको मेज इस तरह से नहीं देने हैं, हमने मेज का लेवल अलग सेटल करना है, और जब हम इस तरह से इसको सेटल करेंगे तो अब हम देखते हैं तो ये पाँच फुट वाला भी मैच देख पा रहा है, ये चार फुट वाला भी मैच देख पा रहा है, और ये तीन फुट वाला भी मैच देख पा रहा है। अब इक्विटी हुई। तो equity is important than the equality.
Equality.
हमें समान अवसर प्रदान करने, समान संसाधन देने का मतलब समानता लाने के लिए दिए गए संसाधन। समानता दोनों केसेस में कहां पर आई? समानता यहां लाई।
Yes
तो हमें इक्वलिटी, इक्वलिटी से इक्वली ट्रीट करने का मतलब ये है कि इक्वलिटी अचीव करनी है।
achieve करने।
बात समझ में आई लाइन?
Yes sir.
जब हम राइट टू इक्वलिटी की बात करते हैं उसमें क्या है कि आपको कुछ अचीव करना है, तो क्या अचीव करनी है? इक्वलिटी। तो सारा कंसेप्ट बदल गया।
Equality.
अब इक्वलिटी अचीव करने के लिए जिसको जो देना है वो दे दो।
दे दो। Yes sir.
वहां पर ये जो है ये नहीं कहेगा कि उसको आपने एक्स्ट्रा दिया, क्योंकि हमारा पर्पस सॉल्व हो रहा है, वो है equality, समानता मिल गई।
Equality achieve करना।
अगर हम ये मान करके चलते कि सभी को समान मात्रा में संसाधन देने हैं, ये है इक्वलिटी। हम मतलब मान के ही चल रहे हैं कि इक्वलिटी इस तरह से अचीव्ड ही है कि हमने सबको बराबर बराबर देना है। तो पाँच साल के बच्चे की और पंद्रह साल के किशोर की तो अवस्थाएं अलग है, तो उनकी तो आवश्यकताएं अलग हैं, Need different है, और नीड्स डिफरेंट है तो फिर उनको फूड और डोज भी डिफरेंट ही देना है, है ना।
Yes sir. Yes sir.
जो मान लीजिए कोई वृद्ध अवस्था में उसके दांत नहीं है, उसको भी खाने को सेब दे दिए, जवान को भी खाने को सेब दे दिया, उसको जूस देना पड़ेगा, क्योंकि दोनों का पेट भरना समानता को प्राप्त होना है, समानता अचीव करने के लिए ये करना है।
प्राप्त
तो अब अगर हम तीनों को बराबर दे रहे तो ये असमानता रह गई। अभी भी सोसाइटी में हमने क्या अचीव कर ली? इनइक्वलिटी, जबकि हमने दोनों तीनों को रिसोर्सेज इक्वल दिए थे।
Inequality. Yes sir.
तो इक्वल रिसोर्सेज देकर के क्या अचीव हुई? इनइक्वलिटी, क्योंकि ये पहले से ही थोड़े प्रोग्रेसिव थे, स्ट्रेंथन्ड थे, पढ़े लिखे थे, ये दबे कुचले वर्ग से नहीं आते थे। और ये जो मिडल वाले हैं ये ना उतने ज़्यादा पढ़े लिखे प्रोग्रेसिव थे, ना ही उतने दबे कुचले थे, ये ठीक ठाक थे। लेकिन ये वर्ग जो है ये हमेशा से ही सामाजिक संरचना में इसका जो जो स्थान रहा वो सबसे निचला स्थान रहा, ये दबा कुचला था, ये पिछड़ा था। इसकी वजह से अब जब देश यकायक आज़ाद हो गया तो इसको तो प्रिपेयर ही नहीं किया हमने, रेडी ही नहीं किया, इसकी कोई तैयारी नहीं कराई, कोई आईएएस की प्रिपरेशन नहीं, और इसकी कोई पढ़ाई भी अच्छी नहीं हुई, स्कूलिंग भी अच्छी नहीं हुई, तीनों को एक लाइन से दौड़ाना शुरू कर दिया। एक दुर्बल है वो उतने शक्तिशाली के साथ नहीं भिड़ पाएगा। पहले अपन को तो आपने देखा होगा सिक्सटी के जी वाले को सिक्सटी के जी से भिड़ाते हैं, सिक्सटी वाले को नाइन्टी से नहीं लगाते, नाइन्टी वाले को नाइन्टी से लड़ाते हैं, फिफ्टी वाले को फिफ्टी से। यही एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। तो ये असमानता हमने अचीव कर ली, इनइक्वलिटी, रिसोर्सेज तीनों को इक्वल दे दिए। यहाँ पर इक्वलिटी अचीव हुई है क्योंकि रिसोर्सेज हमने तीनों को प्रोपोर्शनली दिए हैं। जो रिसोर्सेज हमने क्या दिए हैं, प्रोपोर्शनली। इक्वलिटी अचीव करने के प्रोपोर्शन में दिए गए रिसोर्सेज, इक्वलिटी अचीव करने के प्रोपोर्शन में दिए गए रिसोर्सेज, ये हुई इक्वलिटी।
Yes sir.
कि किसी भी लेवल पे अपना पर्पस ये नहीं है कि तीन हाइट के टेबल दे दिया, किसी भी पर्पस से इस हाइट पे तीनों को लाना है, उसके लिए टेबल का साइज देखो कितना बनना चाहिए, यानी कि इस लेवल की इक्वलिटी पे आना, उसके लिए देखो कि रिसोर्सेज का प्रोपोर्शन कितना डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए, तो वो फिर अलग-अलग निकल करके आया। तो इसलिए फिर आप देखिए रिजर्वेशन का केस जस्टिफाइड होता है, रिजर्वेशन केस जस्टिफाइड होता है क्योंकि इक्वलिटी अचीव करनी है, उससे इसको कोई परेशानी नहीं हो रही है जो पहले ही उस पोजीशन पर है, ये कोई आपत्ति नहीं खड़ी कर सकता इसके सामने। आई बात समझ? लेकिन अब आप मुझे एक बात बताइए।